जब हम किसी चीज़ को लीकी गट बोलते हैं लीकी गट सिंड्रोम बोलते हैं तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो ये की गट सिंड्रोम बोला जाता है अगर आपको स्मेट बहुते हैं तो कई लोग और नहीं चेहां है जो intestines है जो गट है उस गट की जो permeability है जैसे एक intestinal wall है उस intestinal wall के अंदर जरूर देखे अब्जाब होने के लिए भी उसमें रास्ते होते हैं तो permeability होती है कि पानी अब्जाब हो जाएगा खाना अब्जाब होगा उसके लिए एक पटिकुलर चीज है लेकिन उसमें point क्या होता है कि permeability इसकी बढ़ जाती है कई doctors इसको मानते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता कई doctors को मानते है कि होता है तो इसके बारे में बहुत जादा debates हैं दुनिया में तो हम अब इसके कारे में अपने standpoint पर नहीं जाएंगे हम बताएंगे कि यह क्या माना जाता है राइट इसको भी लीकी गड़ बोल सकते हो इसको भी लीकी गड़ सकते हो काई दे से अगर ऐसी चीज है तो हर चीज जो लूटिंग कर रही है जो गैस कर一 cd से है यह जैर क्रोमशन फील में या मेडिकल कॉल में अ मीबयों किसी भी डिगरी में नहीं पड़ाया जाता क्यूंकि वह मेडेइकल इसमें है नहीं मेडिक या तो बोले कि क्या है तो डॉक्टर्स को यह आपको यह समझना पड़ेगा कि यह तरीके का नया डाइग्नॉसिस है जो बेसिकली अलाइड साइनसिस में जादा बनाया जाते हैं आयरुवेदिक होमियोपेथिक ऐसे चीजों में नैचरोपेथिक उसमें बट क्वाइट फ्रैंकली ऐसी चीज नहीं एक्जिस्ट करती लेकिन जरूर ऐसी चीज है इंटरस्टाइनल पर्मियाबिलीटी वाली जिसके से बारे में आपको समझना चाहिए इंटरस्टाइनल पर्मियाबिलीटी का मतलब इंटरस्टाइन से अंदर बाहर अंदर बाहर कौन सी चीज जा रही है कैसी जा रही है सो एक इंटरस्टाइनल पर्मियाबिलीटी या उसको इंटरस्टाइनल हाइपर मोबिलीटी यह दो hierarch के मतलब उसके आरसके ही सहार नहीं कितना आसानी जा रहा है। बोरेश्यम्पल अगर कर लेंगे तो कपड़ा बसक्राइब सहागत खान सकते हैं कुछ लेकिन एक प्लास्टिक लें मैं प्लास्टिक पर नहीं नहीं है उस्क्यार पर कुछ नहीं जाता राइट सब्सक्राइब यह चुन्फ उप्सफरार जाथ थे परफा उदियए यह हुई और हाइपर मोर्विलिटी क्या हुई हाइपर मोबिलीटी का मतलब है कि आपके इंटस्टा κα drinks कितनी तेजी से मूव कर रहे हैं तो आपके बॉडी के फंक्शन आपके बॉडी के रिस्पॉंस डिटर्माइन करते हैं कि हाँ आपकी बॉडी कितनी तेजी से मूव करेगी कितनी तेजी से मूव करने वाली है लियर आपके बॉड़ी के अंदर लीकी गट सिंड्रोम या है की नहीं इसके बारे में बाचीत करें तो क्या होता जाई अगर मान लिए आपके इंटेस्टैन कें निंदर कोई जैसे जंक्शन होताई स्मॉल इंस ताइन लाज इंटेस्टैन का झंक्शन उसके नीचे फिर लाज इंतुंटेक्टर्म का जंक्शन सिक्मर्डल को तो हर एक में क्या होता है आपके इंतर्सटाइन की एक्रविटी डिटर्माइन करती है तो हवाँ लाइनिंग थोड़ी थोड़ी बदलती है स्मॉल इंट इंटरस्टाइन की चकारा लग लाज इंक्रीस हो सकती है या और औरहे ने बड़ सकती है दूसरे में अब इंदर मंग हो सकती है या आपको होता है केसिन प्रोटीन से जो दो के आपके फीट के अंदर होता है तो ऐसे कुछ भी खाने से क्रॉंस डिजीज होने से अंदर अलसर होने से वहां पे बढ़ जाती है यह जैसी वहां खाना आता है इंटेस्टाइन मोबिलीटी बढ़ जाती है कि भाई यहां में को दर और हाइपर मोबिलीटी भी एक फैक्टर है दोनों की दोनों चीज़ों मैंने जैसे बताया और लेकिन अगर ऐसी कोई कंडीशन नहीं है फिर भी क्या हो सकता है जिया हो सकता है फिर भी हमारे बॉडी के अंदर कई चीज़े हैं जो नीचे जाके अंदर जाके इरिटेट है लेकिन बिना वह सकता है इंफ्लमेशन होना एक अवश्चक क्राइटीरिया है जो आपको समझना होगा और अगली किसी और chose से घूडेजी बीटेक्व सकता है अच्पी अचंब सकता है लिएशे तरा लीएशन इह सब्सक्राइब गारिटें। और यह कोई यूनीक चीज नहीं है बेसिकली यह बहुत सारी बिमारियों के एक सिंटम को बताया गया है कि आपकी इंटेस्टाइनल पर्मिअबिलिटी इंटेस्टाइनल मोबिलीटी बढ़ गई है हाइपर मोबिलीटी तो यह इन सारे कारणों से होता है इसका कोई लीकी अपनी राइएग्जक्ली है क्या इसी लिए इसको कहते है कि लीकी गट इसको कुछ थीटमेंट बेसिक डियाग्नॉसिस पर ध्यान देना होगा यह लिकी फिर बात आती है कि अगर यह लीकी घट है नहीं है जो भी है इसको फिर कैसे करें आपको पहले ढुनना पड़ेगा कि Liky gut का खारण क्या है, डॉक्टर्स क्या करते हैं, Symptomatic Treatment देते हैं, What is symptomatic treatment? मतलब आपको lose motion हो रहा है, lose motion की दबा, आपको constipation हो रहा है, constipation की दबा, आपके पेट में पानी भर रहा है, उसके लिए जांच करके, लिवर किड्नी की जांच करके, उसके लिए दवा दी जाएगी, right, so, एक essential चीज है कि आपको symptomatic treatment देना है, साथ में lifestyle ठीक करना बहुत ज़रूरी है, right, you have to understand what to do and what not to do also, very very important, so, जैसे कि कोई people जिनको actually leaky gut होता है, उनको कुछ supplements दिये जाते हैं, जैसे कि L-glutamine supplement दिये जाते हैं, theoretically, glutamine का बहुत अच्छा रोल ह है, body के अंदर glutathion और दूसरी इस तरीकी की चीज़े बनाने के लिए, so, glutathion अपने आप में anti-inflammatory है, so, obviously, किसी भी inflammatory conditions में आप anti-inflammatory चीज़ दोगे, तो it's good, point क्या है कि glutamine is the most abundant amino acid जो आपके body में already जाता है, चाहे आप सही वक्पे सोना, सही वक्पे खाना, यह basic है, right, और आपका diagnosis पर भी depend करेगा, मानलों, आपको Crohn's disease पता चलता है, so, diet का एक बड़ा रोल पढ़ जाता है, उसमें, कि आपको अगर sea leg disease है, तो wheat gluten वाली चीज़े अवोइड करने पड़ेगा, अगर Crohn's disease है, तो food के जो triggers है, वो अवोइड करने पड़ेंगे, कोई ऐसी चीज़े जैसे कोई किसी को राजमा, किसी को छोले, those things किसी को irritate कर रहे हैं, तो उनको वो important point है, उसके लिए जरूरी है, सही वक्पे सोना, 8 गंटी नींद, 4-3-4 लीटर पानी, उसके लिए बहुत जरूरी है, 10-15 मिनिट, 20 मिनिट exercise, these are basics, लाइक यह हमको करना ही चाहिए, जो नहीं करते हैं, उनके body में stress develop होता है, उनके body में यह सारी चीज़े डवलप होती है, औ हर एक chronic disease is often, जाधा तर आपकी lifestyle के उपर depend है, तो आपको lifestyle ठीक करनी है, ना कि दवाई खानी है, ना कि दवा ढूननी है, ना कि तिगडम बाजी धूननी है, ना कि हमें ढूनना है कि कोई मेरे को home memory बता दे, मैं अधरक को लसन के साथ मिला के, मुठी मार के, चार बजे और ए wheat, wheat or leaf, basically, right, it's very very important, so, at the end of the day, leaky gut is just a syndrome, where आपके intestine में कुछ भी problem हो रही, intestine की permeability बढ़ जाए, intestine की mobility बढ़ जाए, intestine के अंदर inflammation हो जाए, all are considered as leaky gut syndrome, so, आपको क्या करना है, पेट को खाफ रखे, सही रखे, सही मातरा में फाइबर खाई है, सही मातरा में दही खाई है, दही प्रोबाइटिक कोई भी ले लो, प्रोबाइटिक एपसूल सापको डेली एक ले सकते हो, या फिर बदब नॉट विडाउट नीड, दही इस बेस्ट नैचरल प्रोबाइटिक, प्रोबाइटिक दही, छाच, इस और गुड, अगर बीमारी लग रही है, पेट में तब आपको प्रोबाइटिक लेना है, तो तीन इस चीज मांगते हैं, आपको फाइबर चीज आपको पानी चीज आपको प्रोबाइटिक यह तीन चीज दे दो, उसके अलावाबा जो नूटरेंस चीज वह अपने आप एब्सॉब कर लेगा, आपके बॉड़ी के अंदर जाने आपको समझ आई बात, कोई ऐसी खतरनाक बीमारी नहीं है, डिपेंडिंग अपॉन दरीजन, लोग आपको उल्टा सीदा बोलेंगे, आप इंटरनेट पे देखोगे, बटें दरीज, दरूथ इस दिस, देन, वाटर यो कोशन, किसी के कोई सवाल, कमेंट सेक्शन पर झाल